नमस्कार दोस्तों, मैं अमरनाथ कुमार। बहुत ही गंभीर मामला है। ये भारत देश, जिसके संविधान के प्रस्तावना में प्रियम्बल में लिखा है, हम भारत के लोग, वो सबके लिए है। ये भारत देश, हम भारत के लोग मतलब हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई, और इसमें सबको समान अधिकार दिया गया है, सबके लिए समान रूप से कोई भेदभाव नहीं। गुड़गांव में खुले में नमाज पढ़ा जाता था, उसके लिए भक्तों ने ऑब्जेक्शन किया। आपने देखा होगा क्या क्या हुआ, कैसे हंगामा हुआ, वहां जाके गाड़ियां पार्क कर दिया, उनको नमाज नहीं पढ़ने से रोका गया। मुस्लिम भाई नमाज पढ़ रहे थे, उसके पीछे जय श्री राम के नारे लग रहे थे। अब वहां के मुख्यमंत्री खट्टर साहब ने कहा है कि खुले में नमाज पढ़ने को कतई भी सहन नहीं किया जाएगा। तो जमीन दे दो उनको, मस्जिद बना लेंगे। आप नहीं दोगे तो बनाने दो उनको, उनकी जमीनें हैं, उनकी वक्फ की जमीनें हैं, वो कहाँ है, उनको दे दो। और देश की में संख्या उनकी 20% है और रात दिन देश को आगे बढ़ाने के लिए काम कर रहे हैं। तो गुड़गांव में जितने भी फैक्ट्री वाले लोग हैं, जिनके फैक्ट्री में हम काम कर रहे हैं, ये वर्कर्स के रूप में, तो फैक्ट्रियों में भी एक कमरा होना चाहिए नमाज पढ़ने के लिए। कितनी होगी हर फैक्ट्री में, 100-150 लोग होंगे, अगर बहुत बड़ा फैक्ट्री है तो, तो उनके लिए एक कमरा देने में कोई प्रॉब्लम नहीं है। ये बहुत बुरा हाल है। रोड पे नमाज पढ़ने में किसी को दिक्कत हो रही है तो अपने ऑफिस में नमाज पढ़ सकते हैं, वहां कमरा मिल सकता है। एक कंपनियों से मैं रिक्वेस्ट है कि उनको कमरा दो। और मुख्यमंत्री साहब, आप भेदभाव नहीं करिए, आप सिर्फ हिंदू के नेता नहीं हैं, आप देश के नेता हैं। इसमें सब धर्म के लोग हैं और सबके लिए समान व्यवहार करना चाहिए। आपको प्रॉब्लम में दिखा कि बर्दाश्त नहीं किया सकता, लेकिन आपने व्यवस्था किया किया क्यों? क्योंकि आपको उनसे वोट नहीं मिला, या आपके मंसूबों पर पानी फेर देते हैं, वो वोट किसी और को करते हैं जिससे आपको नुकसान होता है। ये बहुत गलत बात है, ये ठीक नहीं है। और देश के जितने भी नेता हैं, विपक्षी नेता, उनसे भी मैं कुछ कहना चाहता हूं आज। आजादी के बाद, आजादी के लड़ाई में हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई सबने बढ़ चढ़ के हिस्सा लिया, सबने बराबरी से लड़ाई किए और सब लोग रह रहे थे। शासन भी मुस्लिमों का था, बहुत पहले ही देश पे कब्जा हो गया था मुगल सैनिकों का, और उनके अंडर थे। अंग्रेज नहीं आते तो ये देश मुगलों से छुटकारा भी नहीं मिलता, आप सबको भी पता है। और उनका शासन था। और आज़ादी के लड़ाई में हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई सब आपस में हिंदुस्तानी के रूप में लड़े, भारतीय के रूप में, और जीत हुई। तो आप इनको उपेक्षित न करो, मुस्लिमों का अधिकार मिलना चाहिए। बहुत दुखद है, इतने हमारे 36 करोड़ के करीब है जनसंख्या, मतलब 2011 के जनसंख्या के हिसाब से रेशियो को देखा जाए तो 36 करोड़ के करीब बैठेगा मुस्लिम, 20% आबादी है।
और उनको उनके अधिकार से वंचित किया जा रहा है। अब नमाज पढ़ने पे भी आपत्ति होने लगा है, बहुत दुखद बात है। और क्यों हो रहा है ये? क्योंकि उनको सत्ता में बराबर भागीदारी नहीं है। वोट आप लेते हैं, लेकिन उनको सत्ता में बराबर भागीदारी नहीं है। मैं आप सबसे रिक्वेस्ट करना चाहता हूं, कांग्रेस, समाजवादी पार्टी, आरजेडी, शिवसेना, तो जितने भी विपक्षी पार्टियां हैं, तृणमूल कांग्रेस जो भी है, जो बीजे वो मुस्लिम वोटों से आगे बढ़ते हैं और जीतते हैं, अपनी सरकार बनाते हैं, और मुस्लिमों को न्याय दें। उनको कम से कम 20% सीटें मिलनी चाहिए। 543 सीट है लोकसभा में, तो 110-12 तो पार्लियामेंट में होने चाहिए मुस्लिम लीडर, सांसद कम से कम 110। क्या जीत के कभी 110 आए मुस्लिम? टिकट दीजिएगा, जीतेंगे। ईमानदार लोगों को, पढ़े लिखे लोगों को टिकट दीजिए, पार्लियामेंट में भी उनको बराबर भागीदारी दीजिए। जहां भी एमएलए का चुनाव हो रहा है, 403 सीट है यूपी में, वहां भी 85 से 90 एमएलए होने चाहिए मुस्लिम। मंत्री बनाइए और उनको सत्ता में लाइए, तभी वो समझेंगे, उनको भेदभाव नहीं होगा और ठीक से रह पाएंगे। अधिकार मिलना चाहिए। सबने दोहन किया है, ये देश सबका है। हिंदुओं को जाति में बांट के उनको बर्बाद किया जा रहा है और मुस्लिमों के प्रति नफरत फैलाया जा रहा है। देश इस तरह से नहीं चलेगा। अधिकार दीजिए, तभी कुछ होगा। और संख्या के आधार पे हर जाति को अधिकार दीजिए। अगर जातिवादी ही रखना है तो ओबीसी ओबीसी की संख्या सबसे ज्यादा है, ओबीसी की मुख्यमंत्री आप फिक्स करिए कि देश में इतना ओबीसी मुख्यमंत्री होगा। दलितों के वोट लेते हैं, एक दलित मुख्यमंत्री होता है कहीं पे, आज वो भी नहीं है, punjab में अब बना है, तो आप दलित मुख्यमंत्री बनाइए। कम से कम 7 मुख्यमंत्री दलित होने चाहिए रेशियो के हिसाब से, उनकी संख्या के हिसाब से। और देश में 7 मुख्यमंत्री भी होने चाहिए मुस्लिमों की संख्या के हिसाब से। 10 से 12 ओबीसी मुख्यमंत्री होना चाहिए। ये सब पार्टियों से मैं रिक्वेस्ट है कि इस तरह से रेशियो पे चलिए, तभी देश आगे बढ़ेगा। ये जो नफरती लोग हैं उनको नहीं समझ में आ रहा है। अगर सबको बराबर अधिकार मिलेगा फिर वो समझेंगे और तभी जाके देश ठीक होगा। नमाज वाली घटना मुझे झकझोर के रख दिया है।
मानव से अन्याय कहीं भी होता है मुझे बर्दाश्त नहीं होता है। ये मानव से अन्याय हो रहा है, मानव जाति पे अत्याचार हो रहा है। सबका डीएनए एक है, हिंदू हमारा भाई है, मुस्लिम हमारा भाई है, हम सब भाई बहन हैं, पूरे विश्व के लोग भाई बहन हैं। भेदभाव कहां से आ गया? कहां जा रहे हैं हम? किस दुनिया में जा रहे हैं? आप सब इन बातों पर ध्यान दें और मुस्लिमों पर अत्याचार रोकें। जय हिंद, जय भारत।